Hello everyone, NK education channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सक्षमता परीक्षा का पहला पेपर कल संपन्न हो चुका है, जिसमें नियोजित शिक्षकों से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति से भी कठिन प्रश्न पूछे गए थे, क्योंकि नियोजित शिक्षकों में बहुत से शिक्षक ऐसे भी थे जिन्होंने बीपीएससी टीआरई वन का भी पेपर दिया था, तो वो कंपैरिजन करने में सक्षम थे कि पेपर कौन सा जो लेवल है कठिन था, यानी टीआरई वन का था या सक्षमता परीक्षा जो कि कल संपन्न कराया गया है वह कठिन था। तो इसमें बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से सोमवार को दो पालियों में सक्षमता परीक्षा ली गई। परीक्षा 6 मार्च तक चलेगी। सोमवार को परीक्षा के बाद नियोजित शिक्षकों ने बताया कि प्रश्न बीपीएससी के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा से भी कठिन पूछे गए थे। विभिन्न शिक्षक संगठनों ने कहा कि प्लस टू में नेट जेआरएफ स्तर का प्रश्न बताया। एक्सपर्ट की माने तो प्रश्नों का स्तर सामान्य था। जिन शिक्षकों ने ठीक से तैयारी की थी उनकी परीक्षा ठीक गई। टीचिंग एप्टीट्यूड से कम प्रश्न थे। कुछ शिक्षकों को ऑनलाइन परीक्षा देने में भी दिक्कतें हुई। लॉगिन आईडी परीक्षा शुरू होने के 10 मिनट पहले दे दिया गया था। यानी कि सभी का अपना अपना मत है। कुछ का ये भी कहना है कि नेट जेआरएफ स्तर का था, कुछ का कहना है कि जो अच्छे एक्सपर्ट हैं उनके लिए स्तर सामान्य था और टीचिंग एप्टीट्यूड था ही नहीं, लेकिन लॉगिन आईडी के लिए भी समय से पहले दिया गया, क्योंकि ये आपको पता है क्योंकि ऑनलाइन जो ये पहला होना था ये ऑनलाइन मोड पर ही होना था। इसके बाद में भी ऑफलाइन मोड पर परीक्षा ली जाएगी और लॉगिन आईडी परीक्षा शुरू होने के 10 मिनट पहले दे दी गई थी। सक्षमता परीक्षा में जूता मोजा पहनने पर रोक थी। जो वीक्षक यानी सुपरवाइजर थे और परीक्षार्थी दोनों को मोबाइल या किसी भी तरीके के इलेक्ट्रॉनिक सामान ले जाने पर रोक थी। नौ जिलों में बावन ऑनलाइन परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। परीक्षा के लिए नौ जिलों में बावन ऑनलाइन केंद्र बनाए गए थे। आधे घंटे पहले केंद्र में प्रवेश को बंद कर दिया गया। कंप्यूटर केंद्रों पर बायोमेट्रिक हाजिरी ली गई। परीक्षा के बाद एडमिट कार्ड को डीपीओ ऑफिस में जमा करना है, यानी कि जो आपको डीपीओ ऑफिस है वहां पर आपको अपना एडमिट कार्ड जमा करा देना है। और परीक्षा 2024 प्रथम के लिए करीब इन्होंने दिया है दो लाख बत्तीस हजार एक सौ नब्बे शिक्षकों ने फॉर्म भरा था। और एक्सपर्ट ने कहा कि सामान्य स्तर के प्रश्न थे, कहीं-कहीं पर कुछ-कुछ विषयों के प्रश्न कठिन थे, कई प्रश्न आसान भी थे। कुल मिलाकर प्रश्न पत्र सामान्य था और जो शिक्षक रेगुलर पढ़ा रहे हैं उनके लिए बहुत मुश्किल नहीं था। वे जो पढ़ा रहे हैं प्रश्न पत्र भी उसी स्तर का था। ये एम रहमान ने कहा है, जो कि प्रतियोगी परीक्षा विशेषज्ञ हैं, उनका मानना है। लेकिन हमारे नियोजित शिक्षकों की जो हमने बात की तो उनका ज़्यादातर बहुत से नियोजित शिक्षकों का यह भी व्यू था जो कि बताया गया है सामान्य, लेकिन जो परसेंटेज ओवरऑल हम निकालें वो यही निकल कर आ रहा था कि जो सामान्य बोला जा रहा था कि मामूली परीक्षा होगी, मामूली परीक्षा होगी, ऐसा नहीं था। मामूली परीक्षा नहीं थी। नियोजित शिक्षकों का कहने का मतलब ये नहीं है कि पेपर इतना हार्ड था या वो था। उनका जो कहने का मेन उद्देश्य था वो ये था कि इससे पहले यह कहा जा रहा था कि जो परीक्षा ली जाएगी वह मामूली होगी। वो परीक्षा केंद्र से जब बाहर निकले तो उनसे जब प्रश्न पूछे गए तो उन्होंने कहा कि सामान्य नहीं था, जिसको तरह तरीके की बातें बताई जा रही हैं वो यह कहना चाहते हैं एट द एंड कि जो मामूली परीक्षा कही जा रही थी वो मामूली परीक्षा नहीं थी, परीक्षा जैसी होती है ऐसा ही था, मामूली उसमें ऐसा कुछ नहीं था, क्योंकि इससे पहले कहा जा रहा था कि मामूली होगी। इसमें पहले दिन सक्षमता परीक्षा में 24 शिक्षक अभ्यर्थी नहीं हुए शामिल। ओवरऑल कितने नहीं हुए? केवल 24 शिक्षक शामिल नहीं हो पाए हैं। अब देखते हैं कि जो 24 नहीं थे वो कौन है, आगे क्या होगा उनका। ये सीवान की बात है। जिले के स्थानीय निकाय द्वारा नियुक्त शिक्षकों की ऑनलाइन कंप्यूटर आधारित सक्षमता परीक्षा शहर के एक परीक्षा केंद्र पर दो पालियों में सोमवार को ली गई। इस केंद्र पर बेतिया के अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी। सक्षमता परीक्षा के प्रश्न बहुविकल्पीय थे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित था। नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने से शिक्षक अभ्यर्थियों को राहत मिली। शहर के लक्ष्मीपुर सिसवान ढाला रोड में टावर के समीप स्थित आर्यन इंफोटेक परीक्षा केंद्र पर पहले दिन की परीक्षा में 24 अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल नहीं हुए। पहली पाली में 180 एवं एक सौ एक सौ अस्सी में एक सौ सड़सठ व दूसरी पाली में 180 में एक सौ उनहत्तर शिक्षक अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी। परीक्षा देकर बाहर निकले अभ्यर्थियों ने बताया कि बीपीएससी के प्रश्न पत्र की तरह ही सक्षमता परीक्षा के प्रश्नों का स्टैंडर्ड था, यानी कि स्टैंडर्ड जो बताया गया वो बीपीएससी जैसा ही इन्होंने बताया है। सवाल आसान थे। शिक्षक बनने के बाद परीक्षा की तैयारी में जुटे शिक्षकों के लिए सवाल टफ नहीं थे। हड्डी व दांत के लिए कौन सा पोषक तत्व जरूरी है, वे हंटर कमीशन के संदर्भ में सवाल पूछे गए थे। मुस्लिम लीग की स्थापना से संबंधित प्रश्न भी पूछे गए थे। मैथ के सवालों का स्टैंडर्ड काफ़ी बढ़िया था। ये सभी बातें नियोजित शिक्षकों के माध्यम से ही बाहर निकल कर आ रही हैं। जो भी नियोजित शिक्षक इस परीक्षा को अपने कैटेगरी के अनुसार उत्तीर्ण कर लेते हैं वह उनको राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा। परीक्षा केंद्र पर स्वच्छ, शांतिपूर्ण और कदाचार मुक्त संचालन के लिए दंडाधिकारी व पुलिस पदाधिकारी समेत पुलिस बल की तैनाती थी। यहाँ पर एक चीज़ और निकल कर सामने आई थी कि जो एरो था, क्योंकि जिन्होंने अच्छे से भाई कंप्यूटर बेस्ड किया है, बहुत से टीचर्स ऐसे भी थे जो बिल्कुल कंप्यूटर उन्होंने पहले कभी यूज़ नहीं किया, तो उनको उस चीज़ को अटेम्प्ट करने में टाइम लग रहा था। ऐसी बात नहीं है कि वो नहीं कर पा रहे थे, लेकिन जैसे वो एरो अब वो दूर चला गया, वो उसको नीचे ला रहे हैं, कर्सर को कर रहे हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स जो यूज्ड टू नहीं होते हैं उनको आती है। और ये सामने, और जब उनसे पूछा गया कि ऐसा क्यों, तो उनको तैयारी का भी समय नहीं मिला है, क्योंकि वो पूरा टाइम तो स्कूल में रहते थे, फिर घर आते थे, तो आधा आधा घंटा भी उन्हें तैयारी के लिए इस परीक्षा के लिए नहीं मिला है। ऐसा उन सभी से जब हमने वार्ता की तो ये सारे पॉइंट्स निकल कर सामने आए।
इस तरीके से उनका पूरा सख्ती के साथ इस परीक्षा को संपन्न कराया गया है। आगे का जो है नियोजित शिक्षकों के लिए 111 करोड़ जारी। यहाँ पर प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक स्कूलों में पंचायत व नगरीय निकाय से जुड़े नियोजित शिक्षकों के वेतन भुगतान के लिए शिक्षा अभियान ने यहाँ पर इन्होंने लिख दिया है 111.57 करोड़ की राशि मंजूर की गई है। यह राशि समग्र शिक्षा अभियान के तहत सहायक अनुदान के रूप में दी गई है। दरअसल राज्य के 18 जिलों में नियोजित शिक्षक वेतन मद में आवश्यकता अनुसार राशि उपलब्ध नहीं है, इसलिए उनका वेतन भुगतान नहीं हो सका। ऐसी स्थिति में समग्र शिक्षा अभियान की राशि से वेतन भुगतान किया जाना संभव है। लिहाजा राज्य से 111.57 करोड़ की राशि जारी कर दी गई है। यह राशि अररिया, अरवल, औरंगाबाद, खगड़िया, गया, गोपालगंज, नालंदा, बक्सर, बेगूसराय, भागलपुर, भोजपुर, मधुबनी, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, रोहतास, समस्तीपुर, सारण और सीवान जिलों के नियोजित शिक्षकों के वेतन के लिए जारी की गई है। यानी आप सभी का जो थोड़ी समस्या वेतन को लेकर आ रही थी, इन 18 जिलों में इसको भी कर दिया गया है। बाकी आपकी जो परीक्षाएँ चल रही हैं, जिन्होंने फॉर्म भरा है, उन सभी को फिर आप आगे जो आने वाली परीक्षाएँ हैं उनके लिए अग्रिम शुभकामनाएँ। बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। जैसे ही आपकी सक्षमता परीक्षा नियोजित शिक्षक से राज्य कर्मी के रिगार्डिंग जो भी नेक्स्ट अपडेट हमें मिलता है, हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। सो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट अपडेट से आप अपडेट हो सकें। Thank you and thanks for watching.